नमस्कार साथियों, मैं Deepankar Raj आप सभी का फिर से अपने इस YouTube channel पर स्वागत करता हूं और आप सभी को आपकी आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए शुभकामनाएं देता हूं। आज के इस वीडियो में हम शिक्षण अभिरुचि से संबंधित एक महत्वपूर्ण टॉपिक बुद्धि अर्थात Intelligence पर चर्चा करेंगे। जो अभ्यर्थी एलटी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके पाठ्यक्रम में जो शिक्षण अभिरुचि का भाग है उसमें बुद्धि भी आपके सिलेबस में है। तो एलटी भर्ती परीक्षा के अभ्यर्थियों के लिए ये टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण है। इस टॉपिक से एक या दो क्वेश्चन आपकी परीक्षा में अवश्य पूछे जाएंगे। इसके अलावा जो अभ्यर्थी बीएड पाठ्यक्रम में हैं या डीएलएड पाठ्यक्रम की तैयारी कर रहे हैं या टीईटी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी यह टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण है। ठीक है, आज हम इस वीडियो में बुद्धि के विषय में संक्षेप में चर्चा करेंगे। वैसे तो इसके अंतर्गत बहुत एक बृहत पाठ्यक्रम इसके अंतर्गत आता है, लेकिन चूँकि हम परीक्षा से संबंधित तैयारी की दृष्टि से इसका अध्ययन कर रहे हैं तो इस वीडियो में हम संक्षेप में महत्वपूर्ण बिंदुओं को जानेंगे बुद्धि के विषय में। ठीक है, तो हम इसकी शुरुआत करते हैं। बुद्धि अर्थात Intelligence. ठीक है, तो सबसे पहले हम बुद्धि का अर्थ और परिभाषा की ओर ध्यान देंगे। Intelligence मीनिंग एंड डेफिनेशन। ठीक है, तो हम इसकी शुरुआत करते हैं। हाँ, तो हम इसके बारे में जानेंगे। बुद्धि अर्थात Intelligence एक मानसिक शक्ति है जो वस्तुओं एवं तथ्यों को समझने, उनमें आपसी संबंध खोजने तथा तर्कपूर्ण ज्ञान प्राप्त करने में सहायक होती है। ठीक है, बुद्धि एक प्रकार की सामान्य योग्यता है जिसके द्वारा व्यक्ति विभिन्न परिस्थितियों को समझता है और उनके अनुसार अपने व्यवहार में यथोचित परिवर्तन करता है। बुद्धि यानी Intelligence. ठीक है, तो आपने देखा कि बुद्धि या अर्थात Intelligence एक मानसिक शक्ति है। ठीक है, इसे एक मानसिक शक्ति के श्रेणी में रखा जाता है। एक बुद्धि एक मानसिक शक्ति है जो वस्तुओं एवं तथ्यों को समझने, उनमें आपसी संबंध खोजने तथा तर्कपूर्ण ज्ञान प्राप्त करने में सहायक होती है। बुद्धि एक प्रकार की सामान्य योग्यता है। ठीक है, मानसिक शक्ति है और उसे सामान्य योग्यता भी समझा जाता है। बुद्धि एक प्रकार की सामान्य योग्यता है जिसके द्वारा व्यक्ति विभिन्न परिस्थितियों को समझता है और उनके अनुसार अपने व्यवहार में यथोचित परिवर्तन करता है। ठीक है, बुद्धि अर्थात Intelligence. ठीक है, यहाँ तक मैं उम्मीद करता हूँ आपको क्लियर हो चुका होगा।
अब हम आगे चलते हैं। हाँ, अब हम देखेंगे कि बुद्धि से संबंधित जो महत्वपूर्ण परिभाषाएं विभिन्न शिक्षा शास्त्रियों द्वारा दी गई हैं, जो कि परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं। इसके बारे में कभी प्रतियोगी परीक्षाओं में ये पूछा जाता है कि ये परिभाषा किसके, किस शिक्षा शास्त्री द्वारा दी गई है या आ, इस शिक्षा शास्त्री ने कौन सी परीक्षा, कौन सी बुद्धि की परिभाषा दी है। ठीक है, तो हम इन परिभाषाओं का एक एक करके यहाँ पर अध्ययन करेंगे। पहला है टर्मन, यानी टर्मन जो शिक्षा शास्त्री हैं उन्होंने क्या परिभाषा दी है। तो टर्मन के अनुसार अमूर्त वस्तुओं के संबंध में विचार करने की योग्यता ही बुद्धि है। ठीक है, तो टर्मन के अनुसार अमूर्त वस्तुओं के संबंध में विचार करने की योग्यता ही बुद्धि है। ठीक है, आगे चलते हैं। इसका आप इंग्लिश अनुवाद अगर देखें तो intelligence is the ability to carry out abstract thinking. ठीक है, intelligence is the ability to carry out abstract thinking by Terman. ठीक है, टर्मन ने इसे कहा है। आगे चलते हैं, अगली परिभाषा देखते हैं। अगली परिभाषा है एबिंगास। एबिंगास के अनुसार बुद्धि विभिन्न भागों को मिलाने की शक्ति है। ठीक है, बुद्धि विभिन्न भागों को मिलाने की शक्ति है। इंग्लिश इंग्लिश वर्जन देखिए, Intelligence is the power of combining parts. ठीक है, intelligence is the power of combining parts. ठीक है, आगे चलते हैं। हाँ, अगली परिभाषा देखिए आप। अगली परिभाषा है गाल्टन। गाल्टन के अनुसार बुद्धि विभेद करने एवं चयन करने की शक्ति है। ठीक है, गाल्टन के अनुसार बुद्धि विभेद करने एवं चयन करने की शक्ति है। इंग्लिश वर्जन देखिए, Intelligence is the power of discrimination and selection. ठीक है, intelligence is the power of discrimination and selection, अर्थात बुद्धि विभेद करने एवं चयन करने की शक्ति है गाल्टन के अनुसार। इंग्लिश में intelligence is the power of discrimination and selection. ठीक है, अगली परिभाषा देखते हैं। अगली परिभाषा है स्टर्न के मतानुसार। स्टर्न के मतानुसार देखिए, नवीन परिस्थितियों के साथ समायोजन करने की योग्यता ही बुद्धि है। ठीक है, नवीन परिस्थितियों के साथ समायोजन करने की योग्यता ही बुद्धि है स्टर्न के अनुसार। इंग्लिश वर्जन देखिए, Intelligence is the ability to adjust oneself to a new situation. ठीक है, intelligence is the ability to adjust oneself to a new situation. Intelligence is the ability to adjust oneself to a new situation by Stern. ठीक है, आगे चलते हैं। आपको छोटी-छोटी परिभाषाएँ हैं जो कि पूछी जा सकती हैं। ठीक है, वुडवर्थ के अनुसार बुद्धि कार्य करने, कार्य की एक विधि है। ठीक है, वुडवर्थ के अनुसार बुद्धि कार्य की एक विधि है। अगली परिभाषा, स्पीयरमैन के अनुसार व्यक्ति की सामान्य योग्यता का नाम बुद्धि है। स्पीयरमैन के अनुसार व्यक्ति की सामान्य योग्यता का नाम बुद्धि है। अगली परिभाषा, बकिंघम के अनुसार सीखने की योग्यता बुद्धि है। ठीक है, बकिंघम के अनुसार सीखने की योग्यता बुद्धि है। अगला बिंदु, बर्ट। बर्ट के अनुसार बुद्धि अच्छी तरह निर्णय करने एवं तर्क करने की योग्यता है। बर्ट के अनुसार बुद्धि अच्छी तरह निर्णय करने एवं तर्क करने की योग्यता है। ठीक है, आगे चलते हैं। हाँ, अब एक महत्वपूर्ण परिभाषा यहाँ पर हम देखते हैं जो कि, उम, परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। थार्नडाइक। थार्नडाइक के अनुसार उत्तम क्रिया करने तथा नई परिस्थितियों के साथ समायोजन करने की योग्यता को बुद्धि कहते हैं। ठीक है, उत्तम क्रिया करने तथा नई परिस्थितियों के साथ समायोजन करने की योग्यता को बुद्धि कहते हैं थार्नडाइक के अनुसार। ठीक है, इंग्लिश में देखते हैं। Intelligence is the ability to make good responses and is demonstrated by the capacity to deal effectively with new situations. ठीक है, intelligence is the ability to make good responses and is demonstrated by the capacity to deal effectively with new situations by Thorndike. ठीक है, आगे चलते हैं। हाँ, अब एक, अ, स्टेफोर्ड ने बुद्धि के कई तत्व बताए हैं तो उसको देखेंगे। स्टेफोर्ड के अनुसार बुद्धि क्या है? कठिनता, जटिलता, अमूर्तता, आर्थिकता, उद्देश्य प्राप्यता, सामाजिक मूल्य, मौलिकता, मौलिकता से संबंधित समस्याओं को समझने की योग्यता है। ठीक है, तो स्टेफोर्ड ने इतने तत्वों को समझने की योग्यता को बुद्धि कहा है। कठिनता, जटिलता, अमूर्तता, आर्थिकता, उद्देश्य प्राप्यता, सामाजिक मूल्य तथा मौलिकता से संबंधित समस्याओं को समझने की योग्यता बुद्धि है। किसके अनुसार? स्टेफोर्ड के अनुसार। ठीक है, आगे चलते हैं। हाँ, अब हम देखेंगे बुद्धि के प्रकार, ये भी पूछे जा सकते हैं। बुद्धि के प्रकार, टाइप्स ऑफ Intelligence. ठीक है, थॉर्नडाइक ने बुद्धि अर्थात Intelligence को तीन प्रकार का बताया है। ठीक है, तो पहला है मूर्त बुद्धि या यांत्रिक बुद्धि। ठीक है, मूर्त बुद्धि या यांत्रिक बुद्धि, इसके अंतर्गत है यह बुद्धि मशीनों एवं यंत्रों से अनुकूलन करने में सहायता देती है। इस बुद्धि के लोग अच्छे कारीगर, इंजीनियर, व्यापारी आदि बनते हैं। ठीक है, मूर्त बुद्धि या यांत्रिक बुद्धि, यह बुद्धि मशीनों एवं यंत्रों से अनुकूलन करने में सहायता देती है। इस बुद्धि के लोग अच्छे कारीगर, इंजीनियर, व्यापारी आदि बनते हैं। ठीक है, मूर्त बुद्धि या यांत्रिक बुद्धि। अगला देखते हैं, अब है अमूर्त बुद्धि। अमूर्त बुद्धि, इस बुद्धि की आवश्यकता लिखने, पढ़ने, समझने, तार्किक चिंतन करने में पड़ती है। इस बुद्धि वाला व्यक्ति अच्छा डॉक्टर, लेखक, चित्रकार, मनोवैज्ञानिक, पत्रकार, स्तंभकार इत्यादि बनता है। ठीक है, तो अमूर्त बुद्धि, इस बुद्धि की आवश्यकता लिखने, पढ़ने, समझने, तार्किक चिंतन करने में पड़ती है। इस बुद्धि वाला व्यक्ति अच्छा डॉक्टर, लेखक, चित्रकार, मनोवैज्ञानिक, पत्रकार, स्तंभकार इत्यादि बनता है। आगे चलते हैं, अब है सामाजिक बुद्धि। सामाजिक बुद्धि देखते हैं। इस बुद्धि से तात्पर्य व्यक्तियों को समझने और व्यवहार करने की योग्यता से है। यह समाज समायोजित करने की बुद्धि कहलाती है। किस बुद्धि वाला व्यक्ति अच्छा राजनेता, यानी इस यहाँ पर होना चाहिए इस, ठीक है, इस होना चाहिए यहाँ पर। इस बुद्धि वाला व्यक्ति अच्छा राजनेता, समाज सुधारक, समाज सेवी इत्यादि बनता है। ठीक है, इस बुद्धि वाला व्यक्ति अच्छा राजनेता, समाज सुधारक, समाज सेवी इत्यादि बनता है। सामाजिक बुद्धि, इस बुद्धि से तात्पर्य व्यक्तियों को समझने और व्यवहार करने की योग्यता से है। यह समाज समायोजित करने की बुद्धि कहलाती है। इस बुद्धि वाला व्यक्ति अच्छा राजनेता, समाज सुधारक, समाज सेवी इत्यादि बनता है। ठीक है, ये बुद्धियों के तीन प्रकार बताए हैं, थॉर्नडाइक ने बताए हैं। ठीक है, थॉर्नडाइक ने बुद्धियों के तीन प्रकार बताए हैं बुद्धि के, मूर्त बुद्धि या यांत्रिक बुद्धि नंबर एक, अमूर्त बुद्धि नंबर दो और सामाजिक बुद्धि नंबर तीन। ठीक है, आगे चलते हैं।
अब हम देखते हैं बुद्धि के सिद्धांत। ये भी आपसे पूछे जा सकते हैं कि हम इसको संक्षेप में देख रहे हैं कि कौन सा सिद्धांत किस शिक्षा शास्त्री द्वारा दिया गया है, ठीक है। इतना ही आपसे पूछा जाएगा, डिटेल में प्रतियोगी परीक्षाओं में नहीं पूछा जाता, ठीक है। तो बुद्धि के निम्नलिखित सिद्धांत है कि कौन सा सिद्धांत किसने दिया है, यह पूछा जा सकता है आपसे। जैसे एक कारक सिद्धांत बिने ने दिया है, द्विकारक या त्रिकारक सिद्धांत स्पीयरमैन ने दिया है, बहुत महत्वपूर्ण है परीक्षा की दृष्टि से, पूछा जा सकता है कि कौन सा सिद्धांत किसने दिया है। बहुकारक सिद्धांत थॉर्नडाइक ने दिया है, समूह कारक सिद्धांत थर्स्टन ने दिया है, बुद्धि संरचना सिद्धांत गिलफोर्ड ने दिया है, बहुबुद्धि सिद्धांत गार्डनर गार्डनर ने दिया है, बहुत महत्वपूर्ण है। अगला है पदानुक्रमिक सिद्धांत, यह बर्ट एवं बर्नर ने दिया है। अगला है त्रिस्तरीय त्रितंत्र त्रिचापित सिद्धांत स्टर्नबर्ग ने दिया है। अगला है प्रतिदर्श सिद्धांत, ये थॉम्सन ने दिया है। बुद्धि का लेवल एक तथा लेवल टू का सिद्धांत ये दिया है हैव ने, और तरल ठोस द्रव घनीभूत सिद्धांत ये दिया है आर बी कैटल ने, ठीक है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है, आप देखिए, क्योंकि ये परीक्षा में पूछा जाता है कि कौन सा सिद्धांत किसने दिया है, ठीक है। तो आप इनको एक बार और देख लीजिए। एक कारक सिद्धांत बिने, द्विकारक या त्रिकारक सिद्धांत स्पीयरमैन, बहुकारक सिद्धांत थॉर्नडाइक, समूह कारक सिद्धांत थर्स्टन, बुद्धि संरचना सिद्धांत गिलफोर्ड, बहुबुद्धि सिद्धांत गार्डनर, पदानुक्रमिक सिद्धांत बर्ट एवं बर्नन, त्रिस्तरीय ओब्लिक त्रितंत्र ओब्लिक त्रिचापित सिद्धांत दिया है स्टर्नबर्ग ने। अगला है प्रतिदर्श प्रतिदर्श सिद्धांत थॉम्सन ने दिया है। बुद्धि का लेवल वन तथा लेवल टू का सिद्धांत हैव ने दिया है। तरल ठोस ओब्लिक तरल तरल, तरल ठोस ओब्लिक द्रव घनीभूत सिद्धांत ये दिया है आर बी कैटल ने, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण। आगे चलते हैं, ये बुद्धि के सिद्धांत जो पूछा जा सकते हैं। आगे चलते हैं, अब एक महत्वपूर्ण है बहुबुद्धि का सिद्धांत, ये भी कुछ पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने इसको यहाँ पर शामिल किया है। बहुबुद्धि का सिद्धांत गार्डनर ने दिया था, महत्वपूर्ण पॉइंट है। इस सिद्धांत के अनुसार बुद्धि को एक तत्व नहीं बल्कि कई भिन्न भिन्न प्रकार की बुद्धियों का अस्तित्व होता है, ठीक है। बुद्धि एक तत्व नहीं बल्कि कई भिन्न भिन्न प्रकार की बुद्धियों का अस्तित्व होता है। एक दूसरे से स्वतंत्र रहकर कार्य, ये एक दूसरे से स्वतंत्र रहकर कार्य करते हैं। जो बुद्धि जिस व्यक्ति में ज़्यादा होती है वह व्यक्ति उस क्षेत्र में ज़्यादा सफल होता है, ठीक है। इसका मतलब है कि बुद्धि के का हर तत्व हर इंसान में है, लेकिन कोई तत्व की, अगर किसी तत्व की प्रधानता उस व्यक्ति में है तो उस वह व्यक्ति उसी बुद्धि की ओर उसी क्षेत्र में प्रगति करेगा, उसी उसी क्षेत्र में ज़्यादा सफल होगा, ठीक है। आगे चलते हैं।
गार्डनर ने अपने अध्ययन के फलस्वरूप ऐसी आठ बुद्धियों का वर्णन किया है जो निम्न प्रकार है, ठीक है। अब ये आठ बुद्धियां हर व्यक्ति में है। गार्डनर कहते हैं कि ये आठ, ये बहुबुद्धि जो आठ बुद्धियां हैं ये हर व्यक्ति में है और जिसमें जिसकी प्रधानता होगी वह व्यक्ति उसी क्षेत्र में सफल होगा। अब ये आठ बुद्धियां क्या क्या हैं, आप देखो ये आठ बुद्धियां हैं। भाषागत बुद्धि अपने विचारों को व्यक्त करना तथा एक दूसरे के विचारों को समझना। तार्किक गणितीय, इस बुद्धि का प्रयोग वैज्ञानिक चिंतन, समस्या समाधान तथा आलोचनात्मक चिंतन में होता है। दैशिक बुद्धि, इस बुद्धि का प्रयोग मानसिक प्रतिबिंब को तैयार करने में होता है। अगला पॉइंट, सांवेगिक बुद्धि, इस बुद्धि का प्रयोग संवेगों को समझने के लिए होता है। अगला पॉइंट, शारीरिक गति संवेदीय बुद्धि, शरीर के अंगों का उपयोग तथा सृजनशीलता में कार्य करने वाली बुद्धि। अगला पॉइंट, उत्तर व्यक्तिक बुद्धि, दूसरे देश के व्यवहारों को समझना, ठीक है। अंतर्व्यक्तिक बुद्धि, दूसरे व्यक्ति के व्यवहारों को समझना। अंतःव्यक्तिक बुद्धि, अपनी भावनाओं तथा इच्छाओं पर नियंत्रण करने वाली बुद्धि। प्राकृतिक प्रकृतिवादी बुद्धि, सूक्ष्म जीवों, पेड़ पौधों तथा प्राकृतिक सौंदर्य को सराहने वाली बुद्धि, ठीक है। तो इतने बुद्धियों के आठ प्रकार ये किसके द्वारा बताए गए हैं? गार्डनर के द्वारा बताए गए हैं, ठीक है। तो गार्डनर के द्वारा ये बुद्धि के आठ प्रकार बताए गए हैं और गार्डनर के अनुसार इन आठ बुद्धियों का थोड़ा थोड़ा अंश हर व्यक्ति में होता है, ठीक है। बुद्धि एक समूह के रूप में हर व्यक्ति में होती है और जिस व्यक्ति में जिस गुण की, जिस बुद्धि की प्रधानता होती है वह व्यक्ति उसी क्षेत्र में प्रगति करता है, ठीक है। तो ये बताया है गार्डनर के अनुसार। तो ये बहुबुद्धि सिद्धांत किसने दिया था? गार्डनर ने दिया था। ये महत्वपूर्ण पॉइंट है, इसने बुद्धि के आठ प्रकार बताए, ठीक है। आगे चलते हैं, ठीक है, आठ प्रकार हैं, आगे चलते हैं। अब देखते हैं हम बुद्धि का महत्व, ठीक है। बुद्धि का महत्व देखते हैं। बुद्धि का महत्व, बुद्धि की देखो, बुद्धि का क्या महत्व आप सभी जानते हैं। बुद्धि से ही हम अपने जीवन में सारे कार्य करते हैं, अपने सफल होते हैं और संचालन करते हैं सारे कार्यों का। लेकिन यहाँ पर एक अलग तरीके से एक सैद्धांतिक रूप में बुद्धि को बताया गया है। देखिए, बुद्धि की कार्यशैली है निर्धारित मापदंडों द्वारा संग्रहित जानकारियों का विश्लेषण कर उस विषय की सत्यता एवं असत्यता का निर्णय करना, ठीक है। बुद्धि द्वारा किए गए निर्णय पर विश्वास करना ही श्रद्धा है। तर्क के बिना उपजी श्रद्धा अंधविश्वास को जन्म देती है और बिना श्रद्धा को अपनी मंजिल माने किया जाने वाला तर्क नास्तिकता को जन्म देता है। मतलब कि तर्क और श्रद्धा एक दूसरे से संबंधित है और दोनों मिलकर बुद्धि से संबंधित है, ठीक है।
ठीक है, बुद्धि की कार्यशैली है निर्धारित मापदंडों द्वारा संग्रहित जानकारियों का विश्लेषण विश्लेषण कर उसकी सत्यता और असत्य असत्यता का निर्णय लेना। ठीक है, अर्थात बुद्धि से ही हम किसी कार्य के निर्धारित मापदंडों का निर्धारण करते हैं, उसकी जानकारियों का संग्रहण करते हैं और उसका विश्लेषण कर उसकी सत्यता और असत्यता का निर्णय करते हैं। बुद्धि द्वारा किए गए जो निर्णय होते हैं उस पर विश्वास करना श्रद्धा है और तर्क के बिना उपजी श्रद्धा अंधविश्वास को जन्म देती है। अर्थात बिना श्रद्धा को अपनी मंजिल माने किए जाने वाला तर्क नास्तिकता को जन्म देता है। ठीक है, आगे चलते हैं। अब हम इस पर इस बुद्धि से संबंधित महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी प्रश्नों पर चर्चा करेंगे जो कि आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। चाहे आप एलटी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, टीईटी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, बीएड भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हो या डीएलएड भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हो या बीएड के पाठ्यक्रम में हो, डीएलएड के पाठ्यक्रम में हो, ये या एलटी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, ये प्रश्न आपसे पूछे जाने हैं। तो आप इन प्रश्नों का अभ्यास कर लीजिए। ठीक है, आप ये प्रश्न कौन कौन से हैं देखिए। बुद्धि का वैज्ञानिक मापन सर्वप्रथम किसने किया, किसने प्रारंभ किया? तो ये किया था बीने ने। ठीक है, बुद्धि का सर्वप्रथम मापन, सर्वप्रथम वैज्ञानिक मापन किसने प्रारंभ किया? ये किया था बीने ने। ठीक है, अगला पॉइंट, अगला प्रश्न है, बुद्धि का या बुद्धि के स्रोत हैं कितने हैं? आनुवंशिक अधिगम का प्रमाण, सुबह तथा वातावरण की अंतःक्रिया। तो ये सभी हैं। ठीक है, ये सभी हैं। अगला बिंदु देखते हैं। अगला प्रश्न है, अंत अंतर्व्यक्तिक बुद्धि से तात्पर्य है, क्या तात्पर्य है? तो ये है विभिन्न व्यक्तियों को समझने का कौशल। ठीक है, ये वाला पॉइंट होगा इसका। अंतर्व्यक्तिक बुद्धि से तात्पर्य है विभिन्न व्यक्तियों को समझने का कौशल, जैसा कि व्यक्तिक उच्चारण से ही प्रतीत हो रहा है। अगला पॉइंट देखते हैं। अगला पॉइंट है, गिलफोर्ड का बुद्धि संबंधी मॉडल में कुल कोष्ठ खाने हैं, यानी गिलफोर्ड के बुद्धि संबंधी मॉडल में कितने कोष्ठ या खाने हैं? तो ये हैं 120। ठीक है, आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। हाँ, अगला प्रश्न देखते हैं, एक अध्यापक के लिए बुद्धि परीक्षण की क्या उपयोगिता है? तो इसका उत्तर है दो वाला, अध्यापक एवं विषय परीक्षण में इसे आधार बनाया जा सकता है। ठीक है, अगला बिंदु देखते हैं, बहुबुद्धि सिद्धांत को वैध नहीं माना जा सकता क्योंकि क्योंकि इसका ये दो वाला ऑप्शन है, क्योंकि विभिन्न परीक्षणों के अभाव में भिन्न बुद्धियों का मापन संभव नहीं है। ठीक है, आगे चलते हैं।
अगला पॉइंट है बुद्धि लब्धि से सम, के संबंध में क्या सत्य है? तो इसका उत्तर है कालानुक्रमिक आयु से व्युत्क्रमी संबंधित। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। बहुवि बहुविध बुद्धि सिद्धांत के अनुसार सभी प्रकार के पशुओं, खनिजों एवं पेड़ पौधों को पहचानने और वर्गीकृत करने की योग्यता कहलाती है। तो ये कहलाती है प्राकृतिक बुद्धि। जिसकी आप परिभाषा देख रहे हैं, पशुओं, खनिजों, पेड़ पौधों को पहचानने की जो वर्गीकृत करने की बुद्धि है वो प्राकृतिक बुद्धि कहलाती है बहुविध बुद्धि सिद्धांत के अनुसार। ठीक है, जो कि गार्डनर गार्डनर ने दिया था, अभी हमने पढ़ा। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा निरीक्षण हावर्ड गार्डनर के बहुविध बुद्धि सिद्धांत का समर्थन करता है? तो इसका उत्तर है, ये पहला ही है, मस्तिष्क के एक भाग में हुई क्षति केवल किसी एक विशिष्ट योग्यता को प्रभावित करती है, ना कि संपूर्ण को। ठीक है, ये महत्वपूर्ण है क्योंकि कई बुद्धियों का एक समूह गार्डनर ने उस रूप में बुद्धि को परिभाषित किया है। अगला पॉइंट है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन बुद्धि के बारे में सत्य नहीं है? तो यह है स्थायी परिवर्तनशीलता की विशेषता है। तो कि स्थायी नहीं है आ, क्योंकि बुद्धि कई बार परिवर्तन परिवर्तित होती है, यह ठीक है, तो इसलिए यह असत्य है। ठीक है, अगला आ, देखते हैं। हाँ, अगला बिंदु है, अगला प्रश्न है, अधिकांश व्यक्तियों की बुद्धि औसत होती है, बहुत कम लोग प्रतिभा संपन्न होते हैं और बहुत कम व्यक्ति मंद बुद्धि के होते हैं। यह कथन प्रतिस्थापित सिद्धांतों पर आधारित है। तो ये इसका उत्तर है बुद्धि के वितरण। ठीक है, बुद्धि के वितरण प्रतिस्थापित सिद्धांत पर आधारित है यह कथन। अगला पॉइंट, अगला पॉइंट है संवेगात्मक बुद्धि का सूत्र दिया था, तो ये दिया था डैनियल गोलमैन ने। ठीक है, ये महत्वपूर्ण पॉइंट। ठीक है, संवेगात्मक बुद्धि का सूत्र दिया था डैनियल गोलमैन ने। ठीक है, और ये सूत्र क्या था, यानी ईक्यू यानी Intelligence क्वालिटी यानी बुद्धिलब्धि कहते हैं, Intelligence क्वालिटी यानी बुद्धिलब्धि, बुद्धिलब्धि संवेगात्मक आयु बट्टे वास्तविक आयु गुणा सौ, बुद्धिलब्धि संवेगात्मक बुद्धिलब्धि बराबर संवेगात्मक आयु बट्टे वास्तविक आयु गुणा सौ। ठीक है, आगे चलते हैं। हाँ, अगला अंतिम प्रश्न है, बुद्धि अमूर्त विचारों के बारे में सोचने की योग्यता है, यह किसका कथन है? यह टर्मन का। यह तो महत्वपूर्ण हमारा पहली परिभाषा है। देखो जो परिभाषा मैंने दी है उससे संबंधित प्रश्न भी पूछा गया है। बुद्धि अमूर्त विचारों के बारे में सोचने की योग्यता है किसने कहा है? टर्मन ने, अभी हमने पढ़ा है। ठीक है, तो ये था मेरा बुद्धि बुद्धि पर आधारित एक वीडियो जो मैं आपके सामने लेकर आया हूँ। ठीक है, आ, जो अभ्यर्थी एलटी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, अभी लॉकडाउन का समय है, परीक्षाएँ पोस्टपोन हो चुकी हैं, लेकिन परीक्षाएँ कभी ना कभी तो होंगी ही। ठीक है, जैसे ये कोरोना के केसेस कम होने लगेंगे, जब लॉकडाउन तो कम होगा, संस्थाएँ खुलने लगेंगी तो ये परीक्षा अवश्य होगी, इसलिए आप अपने प्रयासों को जारी रखिए, ठीक है। और इस वीडियो को आप बार बार देखिए, आपका बुद्धि से संबंधित जो जितने भी प्रश्न हैं इस लगभग इस टॉपिक से आ जाएंगे, ठीक है। तो इस टॉपिक, इस वीडियो को आप बार बार देखिए और इससे आप अपना लाभ प्राप्त कीजिए। इन प्रश्नों को बार बार दोहराइए, टॉपिक्स, टॉपिक को पढ़िए और जो विभिन्न सिद्धांत हैं उनके शिक्षा शास्त्रियों को याद कीजिए, ठीक है। और बुद्धि की जो परिभाषाएं दी हैं, किस शिक्षा शास्त्र ने दी हैं, ऐसा भी आ सकता है, तो आप इसको बार बार देखिए, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत लाभकारी सिद्ध होगा और अगर आप इसको बार बार देखेंगे तो आपके बुद्धि से संबंधित जितने भी टॉपिक हैं एक परीक्षा के लिए आपके तैयार हो जाएंगे, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो आपको थोड़ा भी आपसे आप इससे लाभ प्राप्त करें तो आप इसे शेयर करें, लाइक करें और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है, आप इससे लाभान्वित होते हैं तो आप इसे अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं वो आप तक तुरंत पहुंचे और मैं आपकी तैयारी में आपका साथ दे सकूं, ठीक है, और आपकी तैयारी का हिस्सा बन सकूं, ठीक है। तो आ, मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बाकी ताकि मैं जो भी जो भी आप वीडियो अपलोड करूँ वो आप तक तुरंत पहुँचे। बाकी की जानकारी मैं आपको अगले वीडियो में दूंगा, ठीक है। मैं कुछ निजी कार्यों में बिजी था इसलिए ये वीडियो ज़रा देर से ला रहा हूँ मैं, तो मैं कोशिश करूँगा कि हर तीसरे, दूसरे या तीसरे दिन एक नया वीडियो आपके लिए लेकर आऊँ, ठीक है। बाकी की जानकारी आपको अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, इस लॉकडाउन के पीरियड में अपनी तैयारी को ना छोड़ें, ठीक है, और सुरक्षित रहिए। इस कोरोना पीरियड में मास्क का प्रयोग कीजिए और जो जितने भी सामूहिक कार्य, सामूहिक कार्यक्रम हैं वहाँ जाने से बचिए और अपनी सुरक्षा अपने हाथ में रखिए। सैनिटाइज़र वगैरह का प्रयोग कीजिए, ठीक है, मास्क का प्रयोग कीजिए, आप और सुरक्षित रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आ, आगे भी मैं इस प्रकार के वीडियो लाता रहूँगा, ठीक है। नमस्कार, धन्यवाद।